हेलो एवरीवन, प्रीवियस वाले सेशन में हमने देखा था कैसे हम अपनी इमेजेस को क्लाउड स्टोरेज के अंदर ऐड कर सकते हैं। आज वाले सेशन में हम देखने वाले हैं कैसे हम क्लाउड स्टोरेज की इमेजेस को अपनी एप्लीकेशंस के अंदर वापस फैच करवा सकते हैं। सो गाइज, अगर आप भी Flutter App Development के अंदर अपना करियर बनाना चाहते हैं और अच्छा खासा हाई पैकेज जॉब लेना चाहते हैं तो WsCube Tech लेके आया है fully practical Flutter App Development course, जिसमें आपको लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस मिलेगी, साथ ही साथ क्विजेज एंड असाइनमेंट्स भी। कोर्स कंप्लीशन के बाद में आपको मिलेगा एक स्किल सर्टिफिकेशन कोर्स, जिससे आप जॉब रेडी हो सको। इसलिए अभी दिए गए नंबर पे कॉल करके या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए फॉर्म फिलअप करके अपनी फ्री डेमो क्लासेस को बुक कीजिए। तो चलते हैं सीधा एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर और फैच करके लाते हैं हम उन इमेजेस को अपनी एप्लीकेशन के अंदर। तो यहाँ पे मैंने एंड्रॉइड स्टूडियो को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे मैं क्या करूंगा, सिंपली एक लिब फोल्डर के ऊपर एक न्यू फाइल को क्रिएट कर लेता हूँ, fetch images dot dart name से। अब मैं इसके अंदर एक नई स्टेटफुल क्लास को क्रिएट कर लूंगा। स्टेटफुल क्लास को मैं क्यों क्रिएट कर रहा हूं, ताकि इसके अंदर डायनामिक डेटा को मैं इजीली हैंडल कर पाऊं। एंड यहाँ पे हम रिटर्न करवा देंगे एक स्कैफोल्ड। स्कैफोल्ड मैंने सिर्फ और सिर्फ इसलिए रिटर्न करा है ताकि मैं अपनी ऐप की एक स्क्रीन को बिल्ड कर सकूं। स्कैफोल्ड एंड स्कैफोल्ड के अंदर हमारे पास में आ जाएगी app bar, and app bar के अंदर मैं पास कर देता हूँ टाइटल, टेक्स्ट, एंड टेक्स्ट के अंदर आ जाएगा हमारे पास में फैच इमेजेस। अब इस पर्टिकुलर टेक्स्ट को मेरे को सेंटर में शो करना है तो मैं यहाँ पे सेंटर टाइटल कर देता हूँ ट्रू। अब हम इस जगह पे बॉडी में यूज करेंगे स्ट्रीम बिल्डर का। अगर आपको स्ट्रीम बिल्डर के बारे में आइडिया नहीं है तो एक बार प्रीवियस वाली वीडियो एक बार आप देख लेना, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि हम स्ट्रीम बिल्डर को क्यों यूज करते हैं और कैसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सिंपली पास कर देंगे स्ट्रीम बिल्डर को, एंड स्ट्रीम बिल्डर के अंदर हमारे पास में एज इट इज दो चीजें होती है, एक तो होती है स्ट्रीम और एक होता है बिल्डर। स्ट्रीम का मतलब कहाँ से वो डेटा आने वाला है, उसका डेटा का सोर्स क्या है, तो वो हम पास इसके अंदर कर देंगे स्ट्रीम के अंदर, और बिल्डर क्या करेगा, उस डायनामिक डेटा को वापस से रीबिल्ड कर देगा अपनी एप्लीकेशन के अंदर। तो एक बार इसकी हम स्ट्रीम देख लेते हैं। तो ओपन करते हैं हम फायरबेस को। ओके, तो फायरबेस के अंदर जो हमारा डेटा है वो किसके अंदर है, इस पर्टिकुलर यूजर्स वाली कलेक्शन के अंदर, और उस यूजर वाली कलेक्शन के अंदर एक डॉक्यूमेंट है और उसके अंदर हमारी एक तो ईमेल है और एक है इमेज यूआरएल। तो इसका हमारे पास में स्ट्रीम क्या हो जाएगा, Firebase Firestore dot instance dot collection. Collection के अंदर नेम कौन सा आ जाएगा, यूजर्स का नेम आ जाएगा, डॉट स्नैपशॉट। यूजर्स के अंदर जो भी डेटा पड़ा होगा उसको स्नैपशॉट के अंदर लेके अपनी एप्लीकेशंस के अंदर अपन को शो करना है। तो चलते सीधा एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर इसकी कोडिंग स्टार्ट करता है। तो यहाँ पे हमारी जो स्ट्रीम होगी वो हो जाएगी Firebase Firestore dot instance. Firebase Firestore का एक छोटा सा इंस्टेंस, कौन सा इंस्टेंस, कलेक्शन का इंस्टेंस, जिसमें आ जाएगी हमारी कलेक्शन जिसको हमने नेम दे रखा है यूजर्स डॉट स्नैपशॉट। उसका जो भी डेटा वो किसके अंदर आ जाएगा, स्नैपशॉट्स के अंदर आ जाएगा। एज एज वेल एज एज वेल एज हम बिल्डर के अंदर भी पास कर लेते हैं। एक तो आ जाएगा हमारे पास में कॉन्टेक्स्ट और एक आ जाएगा हमारे पास में स्नैपशॉट। अब यहाँ पे मैंने स्नैपशॉट नेम को यूज़ किया, आप कोई भी नेम को यूज़ कर सकते हो, जिस पर्टिकुलर नेम से आप फ्रेंडली हो या जो भी नेम आपको कंफर्टेबल लगता है वो नेम आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो सिंपली मैं यहाँ पे पास कर दूंगा if snapshot dot has data, अगर स्नैपशॉट के अंदर डेटा है तो क्या करना है, और उसके अंदर अगर कोई एरर है तो क्या करना है। तो अपन सिंपली एक बार कंडीशन लगा देते हैं, एल्स if अगर उसके अंदर डेटा नहीं है और कोई एरर है तो क्या करना है, तो सिंपली अपन को उस एरर को यूजर को शो कर देना है। तो सिंपली हमें उस यूजर को शो कर देना है उस पर्टिकुलर एरर को। तो यहाँ पे हम सिंपली रिटर्न कर देंगे सेंटर विजिट को, और सेंटर के अंदर आ जाएगा मेरा टेक्स्ट। जो भी एरर है वो यहाँ पे उसको दिख जाएगी सेंटर के अंदर। Snapshot dot has error dot to string, उसको उस पर्टिकुलर एरर को स्ट्रिंग के अंदर कन्वर्ट करने के बाद में यूजर को हम शो कर देंगे। इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लगाया, डॉट टू स्ट्रिंग। एल्स अगर उसके अंदर कोई डेटा आता ही नहीं, स्नैपशॉट के अंदर कोई डेटा है ही नहीं, तो अपन रिटर्न क्या करवा देंगे, सिंपली एक सेंटर विजिट और उसके अंदर चाइल्ड आ जाएगा और चाइल्ड में अपन टेक्स्ट पास कर देंगे और टेक्स्ट में हमारे पास में आ जाएगा नो डेटा फाउंड। तो यहाँ पे हमने कंडीशंस लगा दी है। अब हम क्या करेंगे, सिंपली अगर उसके अंदर डेटा होता है तो हम रिटर्न क्या करवा देंगे, एक लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर को। सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे आके लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर को बना देंगे एंड यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास में एक तो कॉन्टेक्स्ट और एक आ जाएगा इंडेक्स। कॉन्टेक्स्ट का मतलब क्या हो गया, उसका सोर्स, वो कहाँ से सोर्स आने वाला है, और इंडेक्स हर पर्टिकुलर जगह के ऊपर उसकी वैल्यूज चेंज होगी, तो उस पर्टिकुलर इंडेक्स को हम यहाँ पे ध्यान से देखेंगे। क्लियर है। अब यहाँ पे हम सिंपली क्या कर देते हैं, रिटर्न कर देते हैं एक लिस्ट टाइल को। तो यहाँ पे हमारे पास में आ जाएगी लिस्ट टाइल, यहाँ पे हमारा इमेज यूआरएल आ जाएगा, यहाँ पे हम लगा देते हैं नल चेक। इसके अलावा अब हम इसके अंदर पास क्या करेंगे, टाइटल को। तो यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम पास कर देते हैं टेक्स्ट और टेक्स्ट में आ जाएगा हमारे पास में title. Snapshot dot data dot docs dot sorry, इसके अंदर आ जाएगा हमारे पास में इंडेक्स और यहाँ पे हमारे पास में आ जाएगा ईमेल। जो भी यूज़र का ईमेल है वो हमें कहाँ पे शो हो जाएगा, टाइटल के अंदर शो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने क्या किया, simply list view dot builder के अंदर एक लिस्ट टाइल को कॉल किया और उस पर्टिकुलर लिस्ट टाइल के अंदर हमने डेटा को फैच करवा लिया। तो यहाँ पे हमने इजीली कंडीशंस को मैनेज कर लिया। बट हम एक मेन चीज को भूल रहे हैं। मेन चीज कौन सी होगी, हमें इसके आइटम काउंट को भी सेट करना होगा। तो इसके आइटम काउंट को हम यहाँ पे सेट कर लेते हैं। तो इसका आइटम काउंट हो जाएगा snapshot dot data dot docs, जितनी भी उसकी डॉक्यूमेंट्स की लेंथ है उतना डेटा यहाँ पे हमारे पास में आएगा। एज वेल एज हम यहाँ पे एक नल चेक को लगा देते हैं। हमने यहाँ पे सिंपल वे में कंडीशंस को एग्जीक्यूट कर लिया। तो अब हम इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट कर लेते हैं हमारे एंड्रॉइड एमुलेटर के ऊपर। तो सबसे पहले इसका हम पाथ सेट कर लेते हैं। फैच Images को मैं यहाँ से करता हूँ copy and main dot dart के अंदर हम इसको पेस्ट कर देते हैं। यहाँ से हम Images को फैच करेंगे। एज वेल एज मैं एक बार एंड्रॉयड एमुलेटर को भी ओपन कर लेता हूँ।
ओके, तो यहाँ पे हमारा एमुलेटर ओपन हो गया है। अब मैं सिंपली इसको एग्जीक्यूट कर देता हूँ अपने एंड्रॉइड एमुलेटर के ऊपर। हमारा प्रोजेक्ट सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुका है हमारे एंड्रॉइड एमुलेटर के ऊपर और एक बार हम देख लेते हैं इसके अंदर रिजल्ट। तो यहाँ पे सबसे पहले मेरे को क्या दिखा, नो डेटा फाउंड। वो एक एक्सेप्शन आ गई थी। एक्सेप्शन कौन सी थी, जब वो इनिशियल बेस में था, जब उसको डेटा नहीं मिला तो उसने एक्सेप्शन शो कर दी, नो डेटा फाउंड। उसके बाद जब उसको डेटा मिल गया तो उसने हमें यहाँ पे इमेज शो कर दी, एज वेल एज जो भी हमारा टाइटल था वो हमें यहाँ पे शो कर दिया। आई होप आज वाले सेशन में आपको आइडिया हो गया होगा कि कैसे हम फायरबेस से इमेजेस को फैच करवा सकते हैं अपने एंड्रॉइड एमुलेटर के ऊपर। ऐसे मोर इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए हमें फॉलो करें एंड सब्सक्राइब करें।